नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy की इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे UP POLICE constable के नॉर्मलाइजेशन के गणित के बारे में कि दोस्तों किस टाइप का यह नॉर्मलाइजेशन होता है और यहाँ पर सेकंड जो लिस्ट आई है उनको नॉर्मलाइजेशन के कितने तक अंक यहाँ पर बढ़ सकते हैं। दोस्तों यह जो नॉर्मलाइजेशन यहाँ अंक दिए हुए है यह सब अनुमानित अंक है, कंफर्मेशन के साथ अंक यह नहीं है। तो दोस्तों बने रहिए आप हमारे साथ, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि दोस्तों जो भी यहाँ पे डिस्कशन हो उसको आप अच्छी भली भांति समझ सकें। तो चलिए दोस्तों अपन यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि 15 दिसंबर को यहाँ पर जो कट ऑफ था वह घोषित कर दिया है UP POLICE बोर्ड के द्वारा और वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है, आप उस पर जाकर देख सकते हैं यदि आपने नहीं देखा है तो। दोस्तों यहाँ पर बात करें तो जनरल वालों का यहाँ पर कट ऑफ डाला है यूपी बोर्ड ने, यहाँ पर 214 या 215 अंक डाला है, 215 डाला है जनरल वालों का। ओबीसी वालों का 204, एससी वालों का है वहाँ पर 172 और एसटी वालों का है 135 है। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद बात करते हैं कि किस शिफ्ट के कितने नंबर यहाँ पर बढ़ सकते हैं। दोस्तों जैसे कि आपको ज्ञात होगा कि अठारह अठारह तारीख, उन्नीस तारीख, पच्चीस और छब्बीस, इन चार डेटों पर एग्ज़ाम संपन्न हुआ था जो यूपी बोर्ड का हुआ था। ठीक है, चार डेटों पर यहाँ पर पेपर हुआ था, अट्ठारह, उन्नीस और पच्चीस और छब्बीस। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं अपन 26 तारीख यानी लास्ट एग्जाम की। तो 26 तारीख है पेपर ज़्यादा टफ नहीं था, इसमें कुछ ज़्यादा कैंडिडेट भी भाग नहीं लिए थे, कुछ यहाँ पर कम ही कैंडिडेट यहाँ से भाग लिए थे लास्ट शिफ्ट में। दोस्तों इसमें कुछ ज़्यादा टफ यहाँ पर पेपर नहीं था, तो दोस्तों इसके नंबर बढ़-, बढ़ना बिल्कुल मुश्किल लग रहा है, क्योंकि जो जिनका भी यहाँ पर 26 तारीख को एग्जाम हुआ था उनके काफ़ी नंबर हाईएस्ट पहुँच गए हैं। इसलिए दोस्तों यह इजी पेपर माना जा रहा है, क्योंकि 26 तारीख को जो पेपर हुआ था वह बहुत ही इजी पेपर था, इसलिए इसके नंबर हाई चले गए थे दोस्तों। इसलिए इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं होने वाला, जितना कट ऑफ रहेगा केवल उतने ही कट ऑफ वाले स्टूडेंटों को यहाँ पर क्वालिफाई किया जाएगा। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों अपन यहाँ पर 25 तारीख की। ठीक है, 25 तारीख को जो एग्जाम हुआ था दोस्तों इसमें कुछ यहाँ पर चेंजेस आपको देखने मिल सकते हैं, यानी कि जो भी कट ऑफ दिया है उससे आपके यदि 5 नंबर कम आते हैं या 210 प्लस आपके नंबर आते हैं तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। ठीक है, हो सकता है। और वहीं पे दोस्तों ओबीसी वालों की यहाँ पे बात करें तो ओबीसी वालों का भी एक सौ पंचानवे प्लस आएंगे तो यहाँ पर 25 तारीख की डेट में आप उनका सिलेक्शन भी हो सकता है। और दोस्तों एससी वालों की बात करें तो एससी वालों की यदि 170 प्लस नंबर आ गए 25 की शिफ्ट में तो इनका भी यहाँ पर सिलेक्शन होने की संभावना है। वहीं एसटी वालों की यहाँ पर बात करें तो एसटी वालों की 25 तारीख को 130 प्लस नंबर लाना बिल्कुल अनिवार्य है, कारण कि इससे कम का नहीं होगा।
इसके बात करते हैं दोस्तों 19 तारीख की। दोस्तों 19 तारीख का पेपर यहाँ पर इजी माना जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर सॉरी इजी नहीं, 19 तारीख का जो पेपर है काफ़ी हार्ड पेपर यहाँ पर माना जा रहा है। इसमें ज़्यादा अंक विद्यार्थियों के नहीं गए हैं, इसलिए दोस्तों इसमें ज़्यादा नंबर मिलने की चांस है, क्योंकि दोस्तों जो कट ऑफ 215 का आता है तो दोस्तों जनरल वालों के लिए 19 तारीख की शिफ्ट वालों के लिए यहाँ पर कम से कम 200 प्लस नंबर की आवश्यकता होगी, ठीक है। वहीं ओबीसी वालों की यहाँ पर बात करें तो ओबीसी वालों की होगी एक नंबरों की यहाँ पर ज़रूरत होगी 19 तारीख की में, और एससी वालों के लिए होगी दोस्तों 160 प्लस नंबरों की यहाँ पर ज़रूरत होगी क्वालिफाई करने के लिए, और एसटी वालों की 120 अंक की यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। इसके बात करते हैं दोस्तों समय पेरा पहला पेपर जो हुआ था वह उठा अठ हुआ था 18 तारीख को, ठीक है दोस्तों। 18 तारीख को जो पेपर यहाँ पर हुआ था काफ़ी हार्ड था, यानी कि जो भी यहाँ पर चार पेपर हुए, चार तीन पेपर बाकी हुए, इन तीनों से सबसे ज़्यादा टफ माने तो यह 18 तारीख यानी पहला पेपर ही था। इसमें विद्यार्थियों के कम से कम नंबर यहाँ पर आए हैं, ज़्यादा हाईएस्ट यहाँ पर नंबर नहीं जा पाए हैं। तो दोस्तों इसलिए यहाँ पर नंबर ज़्यादा बढ़ने की बहुत बहुत संभावना है। इसलिए दोस्तों यदि आपके जनरल में हो और यदि आपने 18 तारीख यहाँ पर एग्ज़ाम दिया था और यदि आपके 190 प्लस नंबर हैं तो दोस्तों आपका सिलेक्शन यहाँ पर 100 परसेंट माना जाएगा। यानी या जनरल वालों का 190 यदि आपके आपके अकॉर्डिंग आ रहे हैं तो नॉर्मलाइजेशन में आपके यहाँ पर 20 से 25 नंबर आसानी से बढ़ जाएंगे और आप यहाँ पर कट ऑफ पार कर जाएंगे। वहीं ओबीसी की बात करें यहाँ पर दोस्तों, ओबीसी यहाँ पर है 180 प्लस अंक चाहिए होंगे, ठीक है। 180 यदि 18 तारीख को 180 आपके नंबर आ रहे हैं आपके अकॉर्डिंग तो दोस्तों यह 204 क्रॉस कर जाएगा 180 से, क्योंकि इतने इसमें नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ जाएंगे, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों एस सी वालों की, तो एस सी वालों के लिए यहाँ मिनिमम चाहिए 150 नंबर यहाँ पर, और एसटी वालों के लिए दोस्तों चाहिए यहाँ पर 115 नंबर चाहिए यहाँ पर क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों यह जो नॉर्मलाइजेशन का गणित है यह मैंने बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर रिसर्च करके यहाँ पर बताया है, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो कि बड़ी बड़ी कोचिंग संस्थाओं वाले हैं, वह भी लगभग यही कट ऑफ बता रहे हैं नॉर्मलाइजेशन के पहले, ठीक है। दोस्तों नॉर्मलाइजेशन के बाद जो कट ऑफ था वह तो फाइनल बोर्ड ने ही कर दिया है यहाँ पर, ठीक है। और, और यदि आपके नंबर जो भी यहाँ पर नंबर आपको दिए हैं दोस्तों, यदि आपके इस डेट में एग्ज़ाम हुआ है और इस इतने नंबर के आपके आसपास हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपके सिलेक्शन होने की बिल्कुल पूरी पूरी संभावना है, बिल्कुल पूरी पूरी संभावना है। और दोस्तों आपको रनिंग के लिए यहाँ पर 10 दिन का टाइम मिला है, तो आप अपनी रनिंग बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार कर लीजिए ताकि आप रनिंग में भी डिस्क्वालीफाई ना हो पाएँ, ठीक है। तो दोस्तों अब यह वीडियो यहीं पर होता है समाप्त। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।